MAGADH UNIVERSITY के सभी स्टूडेंट्स के लिए अभी अभी बहुत ही बड़ा फैसला लिया गया है सभी छात्रों के लिए। जी हाँ दोस्तों, सेशन 2018-21 पार्ट टू और 2019-22 पार्ट वन दोनों सेशन के स्टूडेंट्स ध्यान से सुने, आप लोग परीक्षा से वंचित हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सभी स्टूडेंट्स का admit कार्ड जारी नहीं किया जाएगा। ये सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ा फैसला है। वीडियो को पूरा ध्यान से देखें क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ये खास होने वाला है, क्योंकि यूनिवर्सिटी द्वारा जो ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रहा है सभी स्टूडेंट्स को हैरान करने वाली बात है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का admit कार्ड जारी नहीं किया जाएगा। अब दोस्तों क्यों नहीं जारी किया जाएगा, आखिर कौन-कौन छात्र परीक्षा से वंचित होंगे, आज की इस वीडियो में सभी जानकारी आपको दूंगा। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि यदि अगर आप वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं बनवाए हो तो वैक्सीन सर्टिफिकेट जरूर बनवा लेना, क्योंकि परीक्षा हॉल में आपको घुसने नहीं दिया जाएगा। परीक्षा हॉल यानी आप जब सेंटर पर जाओगे परीक्षा देने तो आपको सेंटर पर परीक्षा हॉल में नहीं घुसने दिया जाएगा, यानी अनुमति नहीं मिलेगा जब तक आप लोग के पास वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं होगा। वैक्सीन सर्टिफिकेट होना बहुत ही ज़रूरी अनिवार्य है, तो ध्यान से सभी स्टूडेंट सुन लीजिए। आपको admit कार्ड और रजिस्ट्रेशन के साथ साथ वैक्सीन सर्टिफिकेट भी लेकर जाना पड़ेगा। वैक्सीन सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा और कैसे बनवाना है, चलिए इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मैं दे देता हूं। दोस्तों आप लोगों को पता है कि राज्य सरकार ने नियम लागू कर दिया है कि सभी बच्चे से लेके बूढ़े तक, यानी 18 साल के लड़कों को भी वैक्सीन सर्टिफिकेट, वैक्सीन जो वैक्सीन है लगेगा, ठीक है। अब वैक्सीन बहुत सारे स्टूडेंट्स लगवा चुके हैं, लेकिन उसका क्या है कि सर्टिफिकेट जो है नहीं लिए हैं। तो दोस्तों जहां जहां आपने वैक्सीन लगवाया है वहां पर जाकर और वैक्सीन सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। एक कागज़ होता है जो कागज़ द्वारा वो बनाकर देंगे आपको, ठीक है। वो एक स्लिप होता है, स्लिप वो आपको दे देंगे बनाकर। अगर वो आपसे सवाल जवाब करते हैं, पूछते हैं कि वैक्सीन सर्टिफिकेट की क्या आवश्यकता है, तो उनको बता दीजिए कि राज्य सरकार ने ये नियम लागू किया है कि परीक्षा हॉल में वैक्सीन सर्टिफिकेट की बहुत ज़रूरी है। अगर वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं हुआ तो परीक्षा हॉल में घुसने नहीं देंगे। तो उनको ज़रूर बताएं आप सभी स्टूडेंट्स, और ध्यान से आप लोग वैक्सीन सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा लें। जो स्टूडेंट्स वैक्सीन नहीं लगवाए हैं जाकर लगवा लीजिए और सर्टिफिकेट उसका ले लीजिए, क्योंकि बिना सर्टिफिकेट के अंदर घुसने नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों अब मैं इस बात को नहीं बोलूँगा, आप लोग समझ गए होंगे सभी स्टूडेंट्स। और देखिए अब मैं बात कर लेता हूं उन स्टूडेंट्स की जो Exam form में सुधार करना चाहते हैं, Exam form भरे हैं और गलती कर दिए हैं, मा, आ, माता का नेम, फादर नेम, अपना नेम, बहुत सारे डेट ऑफ बर्थ या कुछ भी कुछ ना कुछ गलती कर दिए हैं Exam form भरने में। तो आप लोग Exam form में क्या क्या गलतियां किए हैं नीचे मैसेज करके ज़रूर बताइए। और सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि Exam form में सब चीज़ें सुधार नहीं होता है, सब चीज़ें सुधार नहीं किया जाएगा। ध्यान से सुन लीजिए, यूनिवर्सिटी सिर्फ कुछ ही चीज़ों को सुधार करती है, सभी चीज़ों को सुधार नहीं करती है। अगर सभी चीज़ें आपने बहुत मतलब क्या क्या गलतियाँ किया है, आप नीचे मैसेज करके ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो में उसको बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ की मतलब सुधार होगा, ठीक है। यूनिवर्सिटी ने, मैं आप लोगों को बता दूं कि सुधार का जो डेट है आप लोगों का आज से ठीक, ध्यान से सुन लीजिए, पाँच अगस्त तक जो है आप लोगों का पाँच अगस्त तक जो है आप लोगों का Exam form भरा जाएगा, ठीक है। लास्ट डेट Exam form का पाँच अगस्त तक रखा गया है, लेकिन उसके ठीक दो दिन बाद सात अगस्त को Exam form का जो है, जो भी स्टूडेंट्स गलती किए हैं भरने में, उन स्टूडेंट्स का त्रुटि जो है सुधार किया जाएगा सात अगस्त को, और तीन दिन का मौका मिलेगा सिर्फ सिर्फ आप लोगों को ओनली ओनली तीन दिन, यानी दस अगस्त तक जो है आप लोगों का सुधार किया जाएगा। अब ये तीन दिन के अंदर में जितने भी छात्र, लाखों स्टूडेंट्स, जो स्टूडेंट्स उन्नीस बाईस के हैं या अठारह इक्कीस के हैं, अगर आप लोगों ने Exam form भरने में किसी भी तरह की गलती किया है तो तीन दिन के अंदर अंदर में आपको सुधार करना होगा, अन्यथा इसको जो है बंद कर दिया जाएगा यूनिवर्सिटी द्वारा। तो ध्यान से सभी स्टूडेंट्स सुन लीजिए। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कौन-कौन छात्र परीक्षा से वंचित होंगे। अगर आपने वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं लेकर जाएंगे तो सबसे पहले तो आप लोग खुद ही वंचित हो जाएंगे, ये ध्यान से सुन लीजिए। इसीलिए मैं सभी स्टूडेंट्स को बता देता हूं कि अगर आप लोगों के पास वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं हुआ तो परीक्षा हॉल में आपको सबसे पहले घुसने नहीं दिया जाएगा। ये एक नियम लागू किया जा रहा है, गाइडलाइन जारी किया जा रहा है। अगर कोई स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं लेकर जाएंगे तो क्या हो गया, अंदर तो जाने देंगे ना, नहीं दोस्तों, नहीं जाने देंगे। ये ध्यान से सुन लीजिए, किसी भी हाल में आपको जाने नहीं देंगे। अगर जिन छात्रों के पास वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं हुआ तो नहीं जाने देंगे। आपको कोरोना वैक्सीन, आपको कोरोना क्वारंटाइन किया जाएगा, फिर जाकर अंदर हॉल आपको सेंटर हॉल में घुसने की अनुमति मिलेगी। ये बात को आप लोग नोट कर लीजिए सभी छात्र। अब बात कर लेते हैं कौन कौन स्टूडेंट्स का admit कार्ड जारी नहीं होगा। दोस्तों, जिन स्टूडेंट्स ने Exam form भरने के बाद कॉलेज में वेरिफिकेशन नहीं करवाया होगा, उन स्टूडेंट्स का सबसे पहले admit कार्ड जो है नहीं होगा और परीक्षा जो है रद्द हो जाएगा। यानी admit कार्ड ही जारी नहीं होगा तो परीक्षा कैसे होगा, ये तो सोच लीजिए पहले। तो जिन स्टूडेंट्स ने Exam form भरा है और आपने कॉलेज में वेरिफिकेशन नहीं करवाया है तो आप लोगों का परीक्षा जो है नहीं होगा, परीक्षा से वंचित हो जाएंगे और admit कार्ड आपका जारी नहीं किया जाएगा। अब बात यहाँ आती है कि स्टूडेंट्स अगर वेरिफिकेशन करवा भी दिए हैं कॉलेज में जाकर और Exam form अगर आपका सक्सेसफुल नहीं हुआ है तो उन छात्रों का भी admit कार्ड जारी नहीं होगा। ध्यान से सुन लीजिए, अगर मान लीजिए आप कॉलेज में जाकर वेरिफिकेशन करवा दिए हैं और admit कार्ड अगर आपका Exam form जो है आप लोगों का सक्सेसफुल हुआ ही नहीं है ऑनलाइन, ठीक है, अगर ऑनलाइन आपने सक्सेसफुल नहीं किया है और पेमेंट नहीं किया है तो आप लोगों का किसी भी हाल में admit कार्ड जारी नहीं किया जाएगा। यह यूनिवर्सिटी द्वारा सूचना दिया जा रहा है सभी स्टूडेंट्स को। इसका न्यू नोटिस जो है आपको दो दिन के अंदर में देखने को मिल जाएगा, यानी कल छोड़ के परसों देखने को मिल जाएगा इसका न्यू नोटिस, क्योंकि वेबसाइट पर जो है न्यू नोटिस मिल जाएगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, यूनिवर्सिटी द्वारा जो भी अपडेट आता है सबसे पहले हमारी जो वहाँ की टीम है मैसेज कर देती है, हमें इन्फॉर्मेशन बता देती है और आपको हम सारी इन्फॉर्मेशन बता देते हैं। यानी MAGADH UNIVERSITY में क्या चल रहा है, क्या बातें हो रही है, क्या बैठक निर्णय निर्णय लिया जा रहा है परीक्षा को लेकर, एडमिशन को लेकर, मार्कशीट को लेकर, कुछ भी निर्णय लिया जाता है तो सबसे पहले हमें पता लग जाता है, उसके बाद हम आपको बता देते हैं। अब कल छोड़ के परसों जो है वेबसाइट पर नोटिस जारी हो जाएगा और आप लोग देख लीजिएगा। दूसरी बात, Exam form अगर सही से नहीं भरे हैं तो आप लोग ध्यान से सुन लीजिए, admit card आपका जारी नहीं हो पाएगा। और Exam form अगर सही से भर दिए हैं और कॉलेज में वेरिफिकेशन नहीं करवाए हैं तो उन छात्रों का भी admit card जारी नहीं होगा। अगर पूरा अगर जब तक दोनों क्लियर नहीं होगा तब तक आपका admit card जारी नहीं होगा। दोनों क्लियर का मतलब Exam form आपने ऑनलाइन सक्सेसफुल कर दिया और कॉलेज में वेरिफिकेशन करवा दिया तो आप लोगों का क्या है, सीधा डायरेक्टली आपका admit card जारी हो जाएगा, उसमें कोई आपको गलती नहीं होगा। अब बात यहाँ आ जाता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर, बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर मार्कशीट और रजिस्ट्रेशन स्लिप कैसे मिलेगा। रजिस्ट्रेशन स्लिप और मार्कशीट जिन छात्रों को नहीं मिला है वो जाकर कॉलेज से रजिस्ट्रेशन स्लिप और मार्कशीट ले सकते हैं अपने अपने कॉलेज से, क्योंकि कर्मचारी द्वारा यूनिवर्सिटी से मार्कशीट और रजिस्ट्रेशन स्लिप मंगवा लिया गया है। तो आप जाकर कॉलेज से मार्कशीट और रजिस्ट्रेशन स्लिप ले सकते हैं। ये सभी छात्रों के लिए गुड न्यूज़ है। उसके बाद अब बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट्स की जिन स्टूडेंट्स का ऑनलाइन Exam form भरने में प्रॉब्लम्स आ रही है, जैसे कि जैसे कि आप लोगों का नाम वगैरह अगर कुछ भी Exam form ऑनलाइन भरने में दिक्कतें आ रही है और नहीं हो पा रहा है, नहीं भर पा रहे हैं, तो ऑफलाइन कॉलेज के माध्यम से Exam form ऑफलाइन भरवा सकते हैं जाकर, ठीक है। ये सभी स्टूडेंट्स नोट कर लीजिए मेरी बात को, ऑफलाइन भरवा सकते हैं। अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ उन स्टूडेंट्स की जो स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं कि सर ये बता दीजिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर 18-21 वाला पेंडिंग का रिजल्ट कब आएगा। देखिए दोस्तों, पेंडिंग वाला रिजल्ट को लेकर अभी कोई सूचना नहीं जारी किया गया है, क्योंकि इसलिए जारी नहीं किया गया है कि अभी Exam form और एग्जाम को लेकर तैयारियां चल रही है। अब मैं बात कर लेता हूं अठारह उन्नीस और अठारह इक्कीस और उन्नीस बाईस, सॉरी दोस्तों, अठारह इक्कीस और उन्नीस बाईस के दोनों सेशन के स्टूडेंट्स को मैं बता दूं, पार्ट वन और पार्ट टू के स्टूडेंट्स को वीडियो ध्यान से सुनिएगा, मेरी बात को ध्यान से नोट कर लीजिएगा। आप लोगों का सेंटर जो है पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है, यानी परीक्षा की जो सेंटर है तैयार कर लिया गया है। हालांकि इसे अभी पब्लिश नहीं किया गया है, लेकिन पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है यूनिवर्सिटी द्वारा। परीक्षा नियंत्रक ने पूरी तरह से तैयार करवा लिया है। अब जो है आप लोगों का परीक्षा, जो आप लोगों का परीक्षा का जो रूटीन है पूरी तरह से जारी, मतलब तैयार हो गया है, ठीक ना। परीक्षा की रूटीन पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है, सेंटर भी पूरी तरह से तैयार हो गया है।
सिर्फ आप लोगों का Exam form भरने में ही जो लेट हो रहा है हो रहा है। Exam form लेट इसलिए आगे डेट बढ़ाया गया है क्योंकि बहुत सारे छात्रों का जो है Exam form अभी भरा ही नहीं गया था, इसलिए Exam form का डेट जो है आगे बढ़ा दिया गया है। Exam form जैसे ही क्लियर होगा, कंप्लीट होगा, उसके बाद सीधा डायरेक्टली आपका एग्ज़ाम जो है admit कार्ड जारी होगा और डायरेक्टली आपका एग्ज़ाम होगा। अब दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स ये पूछ रहे हैं कि सर गेस पेपर कब मार्केट में आएगा। गेस पेपर को लेकर जो छात्र सवाल कर रहे हैं कि सर गेस पेपर कब आएगा मार्केट में, मैं आपको सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा। गेस पेपर जो है आप लोगों का ध्यान से सुन लीजिए, Exam form बीतने के बाद उसके सीधा चार या पाँच दिन के बाद जो है मार्केट में गेस पेपर मिलना शुरू हो जाएगा, जिसके माध्यम से आप लोग हल करके पेपर आसानी से मतलब दे सकते हैं। ठीक है, ये सभी स्टूडेंट्स ध्यान से नोट कर लीजिए। गेस पेपर जो है Exam form बीतने के बाद उसके पाँच दिन बाद आप लोगों का गेस पेपर मार्केट में मिलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए कैसी रही कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को शेयर करें, दोस्तों के पास लाइक करें और चैनल पर न्यू यूजर है तो Subscribe करें। हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होना मत भूलिएगा, टेलीग्राम ग्रुप से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, क्लिक करिए और ज्वाइन हो जाइए टेलीग्राम ग्रुप से। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तब तक के लिए धन्यवाद। यदि अगर आपका कोई और सवाल हो किसी भी प्रकार का इससे रिलेटेड तो नीचे मैसेज कर दीजिएगा, आपको उसकी जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद, जय हिंद।